दोस्तों, lawrence के भाई anmol bishnoi को लेकर एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, तो बताएंगे इस बारे में पूरी जानकारी, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। दरअसल दोस्तों, lawrence bishnoi gang पर नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने शिकंजा कसा है। NIA ने लॉरेंस के भाई anmol bishnoi पर 10 लाख रुपए का इनाम घोषित किया है। anmol bishnoi lawrence bishnoi का भाई है। वह सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या में भी आरोपी है। साल 2023 में जांच एजेंसी ने उसके खिलाफ चार्जशीट दाखिल की थी। रिपोर्ट के मुताबिक वह फर्जी पासपोर्ट के जरिए भारत से भाग गया था। anmol bishnoi के बारे में बताया जाता है कि वह अपने ठिकाने बदलता रहता है और पिछले साल उसे केन्या और इस साल कनाडा में देखा गया था। जानकारी के मुताबिक anmol bishnoi पर लगभग 18 आपराधिक मामले दर्ज हैं। वह जोधपुर जेल में भी सजा काट चुका है। अनमोल को 7 अक्टूबर 2021 को जमानत पर रिहा किया गया था। दोस्तों, हम आपको बता दें कि 14 अप्रैल 2024 को सुपरस्टार salman khan के घर गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर गोलीबारी की गई थी। इस मामले की जांच कर रही मुंबई पुलिस क्राइम ब्रांच ने वांटेड आरोपी anmol bishnoi के खिलाफ गोलीबारी मामले में लुकआउट सर्कुलर नोटिस भी जारी किया था। साथ ही बाबा सिद्दीकी की हत्या मामले की जांच कर रही मुंबई क्राइम ब्रांच को आरोपियों से पूछताछ में पता चला था कि शूटर्स anmol bishnoi के सीधे संपर्क में थे। हत्या करने वाले संदिग्ध 3 शूटरों ने हत्या से पहले एक इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप के जरिए gangster lawrence के भाई anmol bishnoi से बातचीत की थी। anmol bishnoi एक शूटर और साजिशकर्ता प्रवीण लोनकर के संपर्क में था। इस प्रकार दोस्तों, लॉरेंस का भाई anmol bishnoi विदेश से ही वारदातों को अंजाम दिलवा रहा है, लेकिन इस बार NIA ने उस पर शिकंजा कसा है और उस पर 10 लाख रुपए का इनाम रखा है। तो दोस्तों, आप क्या सोचते हो anmol bishnoi को लेकर? comment सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।